आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
What happens when, यहाँ पे पूछा गया है कि क्या चीज़ होता है जब हम लोग Tea leaves, cotton swabs and old soft toys are thrown into the drain. यहाँ पे पूछा गया है कि क्या होता है जब Tea leaves और cotton swabs और जो और हमारे टॉयज होते हैं उसको डाल दिया जाता है ड्रेन में। तो बेसिकली क्या होता है कि ये सारे जो सब्सटेंस होते हैं ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में काउंट होते हैं और जब एक साथ इनको ड्रेन में डाल दिया जाता है तो ड्रेन का जो पोर होता है या फिर हम लोग कह सकते हैं कि ड्रेन के जो पाइप्स होते हैं वो एकदम से ब्लॉक हो जाते हैं, क्योंकि इतने बड़े सब्सटेंसेस जो हैं उनका लार्ज साइज होने की वजह से वो लोग पास डाउन नहीं कर पाते हैं और जैसे जैसे वो लोग डाउन नहीं हो पाते हैं वैसे वैसे वो लोग क्या होते हैं कि एक ही जगह पे अटक जाते हैं, जिसके वजह से ड्रेन में लॉगिंग प्रोड्यूस होता है और लॉगिंग के साथ साथ क्या होता है कि ड्रेन जो है वो फिल अप भी हो जाता है और इसी अननेसेसरी फिलअप से फिर क्या होता है कि बहुत सारे डिजीज कॉजिंग मटेरियल्स या फिर हम लोग कह सकते हैं कि डिजीज कॉजिंग माइक्रोब्स जो है वो तैयार होते हैं, जो कि क्या होता है कि फिर हम ही लोगों को इफेक्ट करते हैं। इसलिए हमें डिफरेंट डिफरेंट जो ओल्ड टॉयज और cotton swabs होते हैं इन्हें हम लोग को रिसाइकिल के लिए भेज देना चाहिए और बाकी जो चीज़ यहाँ पे Tea leaves होते हैं ये ऑर्गेनिक वेस्ट होने की वजह से इसे हम लोग सॉइल में डाल सकते हैं, जिसकी वजह से सॉइल का न्यूट्रिएंट क्वांटिटी जो है वो हाई होगा। तो यही हो जाता है करेक्ट आंसर और इसी को हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।